सियासी संकट पर बुलाई गई महाराष्ट केबिनेट की बैठक खत्म हो गई है। बैठक में उद्व सिंग वीडियो कॉन्फरेंसिंग के जरिये जोड़े हैं। क्योंकि वी कोरोना पॉजिटिव हो गई है, मीटिंग में क्या तैय हुआ है, ये अभी सामने नहीं आया है। सूत्रों की माने तो बैठक से आठ मंत्री गाइव रहे हैं, बैठक से पहले संजय राउत इशारा कर चुके हैं। विदानस्वा भंग होने की दिशा में जा रही है, वहीं सूरत से गुहाटी पहुंच चुके एकनाज सिंदे अब अपने 746 विधायकों के होने का दावा कर रहे हैं। ये भी कह रहे हैं कि शिपशेना से अलग नहीं होंगे, कोई एकनाज सिंदे ने अपने बयान में फिर दोराया है कि हम बाला साहिब ठाकरे के हिंदुत को आगे लेकर जाएंगे। इससे पहले सूरत एयरपोर्ट पर उन्होंने कहा था कि हमने बाला साहिब ठाकरे का हिंदुत तो छोड़ा नहीं है। मैं चाहता हूँ कि उद्दब ठाकरे बीजेपी के साथ मिलकर सरकार बनाए। सिंदे ने जिन 40 विदायकों के बारे में कहा है उसमें साथ में जली विदायक शामिल है। सूबे में जारी हर स्यासी घमासान के बीच कॉंग्रेस के सीनियर नेता कमालनात मुंबई आ रहे हैं और सीयम उद्दब ठाकरे से मिलेंगे। MKN Newsday Desk Report